Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो अभी हो रहा है मॉर्निंग का टाइम, दिया स्कूल जा चुकी है तो मैं थोड़ा सा घर को अच्छे से क्लीन कर रही थी और थोड़ा चेंज भी कर रही थी। तो ये जो पर्दा था मैंने विंडो पे से, सर्विस विंडो पे से इसको हटा दिया। इस पे ना पहले जाली नहीं लगी हुई थी, यहाँ पर बेड डला हुआ था। दीपक की मम्मी के पैर में प्रॉब्लम थी ना, तो बस यहीं बैठे बैठे जो भी थोड़ा बहुत काम करती थी या खाना वगैरह जैसे बनाते बनाते यहीं से जो है पास आउट कर देते थे, तो सही रहता था। लेकिन अभी मैंने इसमें जाली लगवा ली है बिकॉज़ चूहे बहुत थे घर में, उस टाइम पे ऐसा लगता था यहीं से आना जाना करते हैं, तो इस वजह से जाली लगवा ली थी। तो आज जो है मैंने ये सोफ़े का कवर भी चेंज कर दिया है। ये वाला मुझे बहुत अच्छा लगता है, ब्लैक और ग्रे कलर का कॉम्बिनेशन है। बेडशीट भी चेंज कर दी है, पर्दा तो हटा ही दिया है, और भी एक दो चेंजेस मैं करूँगी जो अच्छे लगेंगे मुझको भी। सामने देख रहे हो ना आप, दरवाजे के पास कुर्सी रखी हुई है, तो मैंने उस कुर्सी पे चढ़ के ऊपर जो है गणेश भगवान जी की जो पेंटिंग है वो भी लगा दी है अंदर की तरफ मुँह करके। काफ़ी दिनों से ऐसी ही रखी हुई थी अंदर वाले कमरे में बेड पे, तो आज मैंने फाइनली लगाई दी। मुझे लगा था मेरा हाथ ही नहीं पहुंचेगा, मैं कर ही नहीं पाऊँगी, बट मैंने लगा ली। कुर्सी पे चढ़ के ईज़िली मेरा हाथ पहुंच गया था। और ये सोफ़ा कैसा लग रहा है बताना मुझे कमेंट करके। यहाँ पर दिया कि हमारी व्लॉगिंग चल रही है, देखिए आप लोग।
सो गाइस दिया बना रही है व्लॉग घूम घूम के।
देखो देखो।
ये देखो। हेलो
अब बोल दो हेलो अरे।
हेलो जी।
तो गाइस दोबारा आ गई तो video बना रही है।
पीछा करते हैं हम दियो का।
और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये सब डिब्बा।
ये सब डिब्बा दिखाती हूँ गाइस मैं आपको।
ये देखिए आपको पता के अंदर चीज़ है बहुत सारी।
ये है क्या? किसकी चीज़ है ये?
मेरी।
सो गाइस दिया देखो व्लॉगिंग करना सीख गई है काफ़ी हद तक।
तो इसे खोल।
खोलो तो सही खजाना। So guys so guys guys की हेल्प कर देते हैं हम। तो इसमें पॉपकॉर्न है, खट्टा मीठा है और लेस है और ये बनारसी मिक्सचर है, बिस्किट है, मिल्क मिल्क बिकिस, स्नैक लाइट, नहीं जिगजैग और बस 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 बस।
बादल होता है।
हो गया गाइस, हो गया गाइस।
तो यार ये आपको हमारी छोटी सी वीडियो कैसी लगी?
बहुत अच्छी लगी, बताओ बताओ बताओ। आके देखो इसकी, ज़्यादा ही करा रही है। गाइस नानी से तो मिलवा दो गाइस को, मामा से तो मिलवा दो गाइस को।
लाइक ठीक है। मामा मामा बाहर है ना? देखो ये मामा का पैकेट और ये। तो गाइस चलो जल्दी से नानी से मिलवाते हैं हम।
हाँ गाइस
नानी क्या बन रहा है?
हाँ। हेलो गाइस देखो ये लड़की आई थी भाभी मुझे परेशान करने। देखो खाने में बन रहे हैं दाल चावल रोटी सब्ज़ी।
और खाने में क्या बन रहा है? तो हम देखा दाल चावल रोटी सब्ज़ी बन रही है और सलाद भी बन रहा है।
सलाद भी बन रहा है।
तो मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ गाइस, आ जाओ पीछे पीछे।
सलाद भी कटेगा अभी।
दिख रहा है ना?
ओहो।
चलो मैं आपको एक चीज़ मामा से मिलवाती हूँ। आए ना है ना मामा?
मामा।
बोलो तो सही कुछ। बोलो तो कुछ गाइस।
हाय बोलो हाय। मैं कितना था
बोलो तो सही गाइस ये गाइस को बता दो तो कौन है ये?
ये मामा अब मैं अब एक और चीज़ दिखाती हूँ। ठीक है? देखो बारी का अंधेरा था अब अंदर से रोशनी है। ये देखो नान स्टॉप फोर के ऊपर फोर।
अच्छा। मामा का लंच बॉक्स।
चलो गाइस मैं आपको माम के लंच बॉक्स दिखाती हूँ।
अच्छा काफ़ी सारे लोग जो मुझसे स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं, उनको बहुत अच्छे से पता है कि मुझे पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ है। मैं ऑनलाइन बुक्स पढ़ती रहती हूँ। ऑनलाइन नहीं पढ़ती थी तो मैगज़ीन बहुत लेती थी। हर तरीके की मैगज़ीन मेरे पास होती थी। गृह शोभा, चंपक, नन्हे सम्राट, नंदन, बच्चों वाली भी, बड़ी भी और जो बड़ों की भी मैगज़ीन आती है जो गृह शोभा के अलावा गृह लक्ष्मी, सरिता, एक तो और होती थी। मैं सब पढ़ती थी। बस में भी ना जैसे ट्रैवल करते थे, हम छोटे थे तो वहाँ पे दस रुपए की पता नहीं चार, पता नहीं तीन बुक्स मिलती थी तो मैं ज़रूर लेती थी उस टाइम भी। न्यूज़पेपर जो है हमारे घर में अलग अलग आते थे। न्यूज़ एक ही होती थी सब में घुमा फिरा के, लेकिन पापा को शौक़ था, पापा को भी पढ़ने का बहुत शौक़ था तो न्यूज़पेपर चार चार आते थे, दैनिक जागरण और जनवानी आई नेक्स्ट, अमर उजाला सब आते थे हमारे घर में एक ही दिन में। तो मैं सब पढ़ती थी, जैसे पापा को पसंद था, मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद था। अब तो बहुत कम कर दिया, जैसे मम्मी के घर आती हूँ शाम वाम के टाइम पे, बातें मैं बहुत ज़्यादा कम करती हूँ, मेरी शुरू से आदत नहीं है बातें बातें करने की। तो मैं न्यूज़पेपर लेकर बैठ जाती हूँ या फ़ोन में कुछ देखती रहती हूँ, फ़ोन में भी फेसबुक पे स्टोरी पढ़ती रहती हूँ, बाकी एक दो ऐप्स मैंने कर रखी है। मज़ा आता है मुझको रीडिंग करने में, रात को करती हूँ मैं रीडिंग में, वीडियोस कम देखती हूँ, मैं पढ़ती ज़्यादा हूँ। तो आज भी मैं ये न्यूज़पेपर देख रही थी। वैसे पहले वाला न्यूज़पेपर तो नहीं आता, पहले की तरह है ही नहीं, ना तो इतना मोटा होता ना इतने पेजेस होते, और न्यूज़ भी पता नहीं अजीब अजीब सी अनशन सी वो कर रखी होती है, अलग अलग कॉलम बना रखे हैं, जो अब मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। बाकी न्यूज़ जो बनती है वही छपती है है ना, यही बात है। और बस आज थोड़ा लेट हो गई हूँ, मम्मी के घर पे जाऊँगी अभी घर वापस। मम्मी ने बनाई है अरहर की दाल, साथ में चावल, रोटी, सब्जी, तो दाल लेकर जाऊँगी दिया के लिए। मेरे लिए जो है सब्जी घर पे रखी हुई है। भाभी जो है मेरी जेठानी, उन्होंने मेरे को जो है आलू दम और साथ में जो है नान जो होती है छोटी छोटी सी नान, पता नहीं वही तंदूरी रोटी जो है दी है, तो मैं वो खाऊंगी। मम्मी ना यहाँ पे छोका लगा रही थी, अरहर की दाल मतलब बन चुकी थी, मैंने कहा चलो थोड़ा सा दिखा देती हूँ, काफ़ी टाइम हो गया मैंने मम्मी को नहीं दिखाया है, मम्मी की कोई रेसिपी भी नहीं दिखाई है।
इसके मैट तो लाए नहीं आप। मैट।
तो मम्मी यहाँ तड़के की तैयारी कर रही हैं, लहसुन डाल के और लहसुन डाल के और जो एक वो आती है साबुत खटाई, वो डाल के मम्मी ने दाल को उबाल लिया है, मिर्च, नमक वगैरह डाल के। अब इसे तड़का लगेगा हींग और जीरे का और लाल मिर्च का। वो वाली मिर्च नहीं डालेंगी मम्मी इसमें, खड़ी वाली, सिर्फ़ और सिर्फ़ रंग वाली मिर्च और पिसी हुई लाल मिर्च डाल देंगी। तो तड़का लग ही लग ही कह रही, लगने ही वाला है और लग ही गया है। कैसे लगाते हो आप लोग बताना कमेंट में। वैसे तो सभी अधिकतर ऐसे ही लगाते हैं। दाल, वो दाल में मिर्चें मम्मी अलग से डाल रही हूँ ऊपर से, ताकि जल ना जाए, एकदम काला वाला जो वो आता है ना, फिर वो लगता है धास एकदम। तो दाल बन के तैयार हो चुकी है, मैं दिखा देती हूँ आप लोगों को इस तरीके की पसंद है हम लोगों को। तो फिर बस तैयार है, साथ में ये चावल है, मैट नहीं बिछी हुई नीचे आप देख सकते हो। मैट बिछाऊँगी तो दिखाऊँगी आप लोगों को।
अच्छा गाइस, मैंने आप लोगों को दिखाया था ना कि मैंने ये वाली जो पेंटिंग है भगवान जी की, ये यहाँ पर लगा ली है। बहुत टाइम से मम्मी कह रही थी कि लगा ले लगा ले, तो मैंने फाइनली लगा ली है। और एक चेंजेस और किया है मैंने अपने घर में, दिखाती हूँ वो भी। वो है ये, दियो पता नहीं क्या देख रही है। तो यहाँ पर दीपक की फ़ोटो लगी थी, उसको मैंने यहाँ से हटा दिया है और दीपक की फ़ोटो को मैंने यहाँ लगा लिया अपने बिल्कुल पास में। पहले भी बिल्कुल पास में लगी हुई थी, आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है, फिर से बिल्कुल पास में लगा लिया है, यहाँ पर सही है। और दिया ने जो है यहाँ पर अब अंट शंट रखना छोड़ दिया है, जैसे कुछ भी खाती थी पीती थी यहीं पर वो बर्तन वगैरह रख देती थी, तो अब इसको पता है यहाँ पर नहीं रखा जा सकता क्योंकि दीपक आ गए हैं यहाँ पर, तो झूठा खाना या कुछ भी झूठे बर्तन वगैरह हम यहाँ नहीं रखेंगे, है ना दियो। और ये भी थोड़ा बहुत जो सामान है ये आज ही आया था, ये मैंने राखी मंगवाई थी, मैं दिखाऊंगी बाद में। और ये लड्डू है हमारे घर के पास में ही ना, बिटिया हुई है किसी को, तो ये मिठाई आई थी और उनके यहाँ दूसरी बेटी हुई है और दूसरी बेटी का भी इतने अच्छे से स्वागत हुआ, बहुत अच्छा लगा। बहुत ही प्यारा welcome जो है वो हमेशा करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है जब लड़कियों के लिए स्पेशली ऐसा होता है कुछ, लड़कों के लिए तो करते ही हैं सब लोग। बाकी ये पार्सल है दीव का, इसमें बॉडी वॉश है, दीव का शैम्पू है, काफ़ी टाइम चल जाएगा। ये 450 एम एल का है। इसकी शेप कुछ ऐसी है, लग छोटा रहा है ये, लेकिन ये चौड़ा है, लंबाई में नहीं है। और दीपक मेरे पास आ गए हैं, देख लो, है ना दीव, पापा पास में आ गए ना। तो मैंने दीपक को यहाँ लगा लिया। काफ़ी सारे लोग मुझे बोलते हैं, जैसे दूसरों से कंपैरिजन अगर मेरी करते हैं तो कि तुम बहुत स्ट्रांग हो, तुम बहुत मेच्योर हो, पता नहीं क्यों ऐसे बोलते हैं। मैं अपने आप को स्ट्रांग नहीं मानती, स्ट्रांग होती ना आगे बढ़ जाती, मैं मूव ऑन कर जाती। मैं स्ट्रांग नहीं हूँ, मैं आपको बता दूँ। मेरी लाइफ जैसे भगवान ने दी है मैं वैसे चला रही हूँ, मैं स्ट्रांग नहीं हूँ। मैं भी मतलब बहुत सारी चीज़ें मैं रिएक्ट कर जाती हूँ, बहुत ब्रेक डाउन मेरा भी हो जाता है, मैं दिखाती नहीं हूँ, दिखाने का बनता भी नहीं है। जब ब्रेक डाउन होता है तो फिर मैं शूट ही नहीं कर पाती, मैं आपको बता दूँ।
सो, मुझे तकलीफ़ होती है। मैं अपने गम से बिल्कुल बाहर नहीं निकली हूँ। निकलना भी नहीं चाहती हूँ। उसी लाइफ में रहना चाहती हूँ। ये तारीख मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा बुरी है। क्या कर सकती हूँ मैं? लेकिन है ना? देव खाना खा रही है और मैं बात बातें कर रही हूँ आप लोगों से। और काफ़ी मतलब बहुत सारी चीज़ें मुझे गलत लगती है यूट्यूब पे। एक मिनट रुक जाओ, मैं फ्रंट कैमरा कर लूँ। गाइस मैं बोल रही थी मुझे काफ़ी सारी चीज़ें जो है बुरी लगती है यूट्यूब पे। बहुत सारे जो है व्लॉगर्स हैं, मैंने देखा है बहुत सारी चीज़ें कर जाते हैं, फिर बोलते हैं कि आप पे तो नहीं बीती ना, आपके संग तो ये चीज़ नहीं हुई ना, तुम पे नहीं बीत रही ना, मतलब बहुत सारे ऐसे रीज़न दे देते हैं कुछ अपना ऐसा पर्सनल दिखा के। मुझे बहुत ही बुरा लगा कि ऐसी सिचुएशन को भी कोई कैसे कैप्चर कर सकता है। मुझे अजीब लगा। मैं जिनकी बात कर रही हूँ समझ रहे होंगे काफ़ी सारे लोग, मैं उसको सपोर्ट भी करती थी और करती हूँ जो कुछ भी हुआ उसके साथ में, लेकिन ये सब चीज़ें शूट करना मेरे को तो मतलब ये बचकानी चीज़ लगी। एज ए कंटेंट ही मुझे ये लगा कि कंटेंट बनाया जा रहा है बाद के लिए, जब हालात थोड़े ठीक हो जाएंगे, स्टेबल हो जाएंगे, तो ये कंटेंट दिखाया जाएगा। और उसके लिए मैंने किसी से कहा भी ये चीज़, तो उन्होंने बोला कि वो थोड़ी छोटी है, कम उम्र की है, दुनिया की चालाकी समझती नहीं। तो देखो दुनिया की चालाकी समझने वाली इसमें बात ही नहीं है। दुनिया क्या चाहती है, क्या क्या नहीं चाहती, वो अच्छी तरीके से समझ रही है। दुनिया इमोशनल बन रही है, वो इमोशनल बना रही है। मुझे तो बड़ा अजीब लगा ये सब चीज़ें, बट कोई बात नहीं, सबका अपना कंटेंट है। लोग ना इजी वे चुनते हैं, इजी वे चुनते हैं लोग। लोग वो चीज़ें दिखा देते हैं जिसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। बाकी स्ट्रगल लाइफ भी होती है, कैसे आप किस तरीके से अपना जीवन गुजार रहे हो, कैसे क्या कर रहे हो, ये सब चीज़ें भी दिखाने की होती है। लेकिन लोग सिर्फ एक कंटेंट बना के चीज़ें दिखाना चाहते हैं, वो उनकी अपनी एक थॉट प्रोसेस है। उनको पता चल गया है कि दुनिया क्या, कैसे, किस तरीके से ज़्यादा अटैच होती है, तो वो फिर उसी चीज़ पे कंटिन्यू रहेंगे। ये थोड़ा ईजी भी रहता है, बहुत सारे लोगों के लिए रहता है। और बस मैं इतना ही बोलना चाहूँगी और इस video को यहीं पर एंड करना चाहूँगी। होप सो आज की video अच्छी लगी होगी। और आज फिर से हम दोनों काफ़ी टाइम बाद एक ही फ्रेम में आ गए। अधिकतर अब आपको दिखा करेंगे दीपक यहीं पर। मुझे ऐसा लगा कि मैंने दूर करके थोड़ा गलत किया था और अब मैंने फिर से जो है पास में कर लिया है। है ना भाई दीपू? ठीक है ना यहाँ पे पापा की फ़ोटो मम्मी के साथ? हम्म? दीपू तो चिढ़ जाती है बहुत बुरी तरीके से। यहाँ पर दीपक, यहाँ पर मैं और यहाँ पर दिया बैठा करेगी, है ना? तो बाय बाय सब लोगों को।